फलिस्तीन के मुसल्मान के लिए दुनिया भर की इसलामिक कंट्रीज में प्रोटेस्ट चल रही है। जैसे कि तुर्की, इरान, सीरिय, जौर्डन और वो अपनी हुकूमत से ये डिमांड कर रहे हैं कि वो फलिस्तीन के मुसल्मान की मदद करें। लेकिन जुल्म तो फिलिस्तीन के मुसल्मान पर हो रहा है। तो दुनिया भर के मुसल्मानों को क्या तकलीफ? चले बताता हूँ। नभी करीम ﷺ ने फरमाया कि मुमिनों की मिसाल एक जिस्म की तरह है। अगर जिस्म के किसी एक टुकडे में भी दर्द हो तो पूरा जिस्म तकलीफ में होता है। और बेचैन रहता है और सोता नहीं है। यहूदियों को लगता है कि उनका मुकाबला सिर्फ 50 लाग फलेस्तीनी मुसल्मानों के साथ है। लेकिन हकीकत में उनका मुकाबला सिर्फ पचास लाक फलिस्तीनी मुसल्मानों के साथ नहीं है, बलकि दो अरब मुसल्मानों के साथ है. अगर आप तक मेरी ये वीडियो पहुच रही है, तो आपसे मेरी सिर्फ यही दर्खास्त है, कि आप हर फर्ज नमाज के बाद अपने फलिस्तीनी भाईयों के लिए सच्चे दिल से दुआ करें, और इस वीडियो को शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, या उसको मेंशन करें